प्रोसेशर कोंजहे दोस्तों मेरे नाम घुल और आप देख रहे हैं अटूल टैक बजा एक जमाना थ हो जब मीडियाटक के प्रोसेशर को कोही नहीं पूछता था और स्नेंद्रेजन के प्रोसेशरी आगे बढ़ रहे थे लेकिन जब से दोस्तों MediaDeck का P-series का processor आया है तो दोस्तों MediaDeck ने अपनी एक हाइक बना ली है मार्केट में सबसे पहले दोस्तों P30 आया था processor और उसके बाद जो processor आया था P60 दोस्तों वो processor उस्तों इतना powerful और AI-based processor था कि उसने market में अपनी एक real image बना ली थी यही P60 processor हमें Realme 1 में देखने को मिल जाता है और यकिन मानिए Realme 1 जब से मैं यूज कर रहा हूं P60 processor के साथ फोन हीटिंग का जो इशू था वो भी नहीं आ रहा है AI-based processor होने के कारण battery भी कम resume करता है और हाली में अभी U-series का एक mobile आने वाला है Realme का आज 28 तारिक के दिन 12.30 बजे वो launch होने वाला है Helio के P70 processor के साथ वर्ण का पहला ऐसा mobile है जो की Helio के P70 processor के साथ आने वाला है उसकी जो भी specification है प्राइज वगेरे सब रिल लिक्स हो चुकी है यह जो mobile आने वाला है यह 11,000 और 15,000 के बीच में आने वाला है दोस्तों चलिए इसको हटा के हम बात कर लेते ही Helio P70 को छोड़के हम बात कर लेते हैं Helio P80 के बारे में जो की अभी market में आने वाला है Kirin 980 के प्रोसेसर से भी ज्यादा भैतर प्रोसेसर है यहाँ पर आप AI benchmark के score देख सकते हैं जिसमें 22,000 पॉइंट के साथ सबसेट टॉप पे Snapdragon का आने वाला 8150 प्रोसेसर है और second number पर यहाँ पर आपको मिल जाता है Helio का P80 प्रोसेसर जिसे लगबक साड़े 19,000 पॉइंट्स में लें यहाँ पर यह कंफर्म कर दिया गया है कि Helio का जो P80 चिपसेट आएगा वो OPPO के R19 सीरीज के साथ आ जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आप 2019 में तयार रहे है इस प्रोसेसर के experience लेने की लिए वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज मेरे चनल को लाइक सेरो सब्सक्राइब करते लिए रब तक के लिए इन दोस्तों बोलते रहे हैं बंदे महत्रम